हेलो दोस्तों, मेरा नाम Dhananjai है। आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ फाइव मेजर Mishtakes जो हम लोग SIP में करते हैं। आपने देखा होगा SIP पे मैं बहुत सारी वीडियोस बनाता हूँ MUTUAL FUND पे, because ये जो एक ऐसा मीडियम है जहाँ पे आप अपने हार्ड अर्न मनी को काफ़ी हद तक रिलेटिवली सुरक्षित रखते हैं और अच्छा अमाउंट आप ग्रोथ भी देते हैं। आपको बहुत ज़्यादा मॉनिटरिंग नहीं करनी होती, क्योंकि वहाँ पे जब आप Share मार्केट में डायरेक्ट जाते हैं तो मुझे लगता है अगर संभव हो तो कमेंट करके बताइए, काफ़ी लोग लॉस में रहते हैं। कई बार जितना पैसा आप लाते हैं वो धीरे-धीरे बर्न होने लगता है। कई बार आप मार्केट नीचे गया, आपने सोचा कि यार एवरेज डाउन कर लेते हैं और ख़रीद लेते हैं। कोई Stock आपने दो सौ रुपये में ख़रीदा एक, वो डेढ़ सौ में आ गया, आपने सोचा चलो यार एक इक्वल अमाउंट ले लेते हैं सो that average somewhere one seventy five हो। अब वो और नीचे चला जाता है, फिर आप खरीद लेते हैं और आप फंसते चले जाते हैं। एवरेज तो नहीं निकल पाता और आप स्टक कर जाते हैं, उससे बाहर निकलना आपके लिए बहुत मुश्किल होता है। ऐसे ही कई बार शॉर्ट कर दिया और उसके बाद मार्केट ऊपर चला गया, तो बहुत सारी ऐसी दिक्कतें हैं जो आपको सीधे डायरेक्ट, अ, ट्रेड करने में दिक्कत करती हैं या वहाँ पे इन्वेस्ट करने में। यहाँ पे बहुत सारे टेक्निकल, बहुत सारे you know talented fund managers होते हैं जिनका यही काम होता है। इनफैक्ट मैं आपके बारे में बताऊँ, मैंने भी मास्टर्स इसी में किया है, risk management and quantitative analysis में। तो ये मैं जानता हूँ कि कितना डीप वहाँ पे स्टडी कराया जाता है और कितनी ये प्रोफेशनली अगर मैं इसी के पैसे ले रहा हूँ किसी कंपनी में, तो नेचुरली मैं चाहूँगा कि हमारे कस्टमर के पैसे ग्रो करें, डाउन कम से कम हो। फिर भी रिस्क तो होता ही है। तो MUTUAL FUND में फाइव मेजर Mishtakes, इस पे मैंने एक वीडियो बनाया था, लेकिन इसको थोड़ा छोटा करके मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो आगे बढ़ने से पहले मेरा रिक्वेस्ट होगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, आपका ही चैनल है। और, अ, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, Share करिए। चलिए Mistake वन, Mistake वन होता है कि हम अपने कम अमाउंट को ही, अ, you know SIP में डालते रहते हैं। कम अमाउंट का SIP लिया और उसी को कंटिन्यू कर दिया। चलिए मैं एक छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूं। आज की डेट में three ninety one ninety two crore per day SIP में इन्वेस्ट हो रहा है, लगभग लगभग चार सौ करोड़। कितना हाई अमाउंट है, यानी बहुत सारे लोग इसमें अट्रैक्ट हो रहे हैं। अब छोटा अमाउंट अगर आप SIP में डालते हैं, एवरेज टिकट साइज इस टाइम पता है टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड का है पर मंथ का। तो अगर आप two thousand three hundred per month SIP में डालते हैं, यानी इतना छोटा अमाउंट, तो थर्टी फाइव ईयर्स के बाद आपका जो पैसा होगा वन पॉइंट फाइव सी आर होगा, वन पॉइंट फाइव करोड़ होगा। आपने पैंतीस साल में लगभग लगभग दस लाख के आसपास इन्वेस्ट किया और आप सिर्फ वन पॉइंट फाइव करोड़ पैंतीस साल बाद पाएंगे। बारह percent, twelve percent rate of interest मैं मान के चल रहा हूँ, थर्टी फाइव ईयर्स का टेन्योर मान के चल रहा हूँ, मान के चल रहा हूँ कोई भी SIP आपने मिस नहीं की, थर्टी फाइव ईयर लगातार, और आपने वन पॉइंट फाइव करोड़ का कॉर्पस जमा किया। अगर उसमें मैं सिक्स परसेंट के आसपास का इन्फ्लेशन एडजस्ट कर दूं तो आज के बराबर उस वन पॉइंट फाइव सी आर की वैल्यू उस टाइम पैंतीस साल बाद होगी सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी लाख।
आज जो 20 लाख की हैसियत है, 35 इयर्स बाद वही 1.5 सीआर की हैसियत होगी। तो आपने बहुत ज़्यादा कॉर्पस नहीं बनाया। अब आ जाते हैं Mistake नंबर टू पे। Mistake नंबर टू कहता है कि कई बार हम लोग जो एसआईपी करते हैं वो करते रह जाते हैं, वही करते हैं। हमारा सैलरी बढ़ गई, हमारा इनकम बढ़ गया, मल्टीपल सोर्सेस ऑफ इनकम हो गया, लेकिन एसआईपी नहीं बढ़ाई। तो अब यही 2300 पर मंथ में अगर हम 10-10 परसेंट हर मंथ एक्स्ट्रा एसआईपी इंक्रीमेंट करते रहें एसआईपी की, अगले साल 10 परसेंट बढ़ा दिया, उसके अगले साल उसका 10 परसेंट बढ़ा दिया, उसके अगले साल उसका 10 परसेंट बढ़ा दिया, तो 35 इयर्स के बाद हमारे पास जो कॉर्पस होगा वो चार करोड़ का होगा। फोर करोड़ का सिर्फ दस परसेंट बढ़ाने से। पहले 1.5 करोड़ का था, हमने 10 लाख जमा किया था, अभी हम 10-10 परसेंट बढ़ाएंगे तो 75 लाख हम इनफैक्ट जमा करेंगे, लेकिन हमारे पास जो पैसा आ जाएगा 35 इयर्स के बाद वो चार करोड़ होगा, फोर करोड़। सोच लीजिए कितना ज़्यादा अमाउंट आप ले पाएंगे। अब आ जाते हैं Mistake नंबर थ्री। तो अगर आप 20 साल 20 इयर्स पंद्रह हज़ार का investment per month SIP कर रहे हैं और एक एसआईपी आप अगले साल से भूलना शुरू कर दिए, तो टोटल 20 साल में आपने पहला और लास्ट को छोड़ दिया जाए तो two point, two point eight lakh की आपने अमाउंट मिस कर दी, यानी 2.8 लाख मिस कर दिया। 36 लाख आप पहले इन्वेस्ट कर रहे थे, उसमें से 2.8 माइनस करो तो 33.2 लाख आपने इन्वेस्ट किया, यानी सिर्फ एक एक एसआईपी आपने मिस की और आपका जो रेट ऑफ रिटर्न आ गया वो सिग्निफिकेंटली लो हो गया और उसकी वैल्यू हो गई 1.1 करोड़, यानी 40 लाख आपने लूज कर दिया। उसके बाद आ जाते हैं Mistake नंबर फोर पे। फोर्थ मिस्टेक ये है कि कई बार हम लोग विड्रॉल प्लान ले लेते हैं और विड्रॉल में होता है इनकम डिस्ट्रीब्यूशन कम विड्रॉल, जिसे इंडोनमेंट प्लान कहते हैं। Income distribution cum withdrawal plan, जैसे जैसे इंटरेस्ट मिलता है आप उसको विड्रॉ करते रहते हो खर्चे के लिए, या फिर कोई ऐसी प्लान आपने देखा होगा पहले काफ़ी आते थे। आईडीसीडब्ल्यू की जगह पे आपको ग्रोथ प्लान लेना चाहिए। IDCW income distribution cum growth plan, income distribution cum withdrawal plan की जगह पे आपको ग्रोथ, ग्रोथ प्लान लेना चाहिए। इसमें क्या होता है, जो पैसा आपका मिलता है उसको फर्दर इन्वेस्ट कर दिया जाता है। Investment वाले पैसे पे भी फिर आपको इंटरेस्ट मिलता है, अपने वाले पे मिलता है, जो इंटरेस्ट कमाया वो भी आपका Investment बन गया, उस पे भी पैसा मिलता है। यानी आपका ये पूरा का पूरा सिस्टम पैसा कमाने लगता है, ब्याज से ब्याज कमाने लगते हैं आप, इंटरेस्ट से इंटरेस्ट कमाने लगते हैं आप। और इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ। इससे आपके पैसे लगभग लगभग दस से बीस साल के इंटरवल को आप अगर कैलकुलेट करके देखें, कैलकुलेटर बहुत सारे दिए होते हैं, आप नेट से सेलेक्ट कर लो, अपने हिसाब से कर सकते हैं, तो आप कम से कम 1.5 टाइम्स ज़्यादा पैसा जनरेट कर सकते हो, 1.5 टाइम्स, केवल वो इंटरेस्ट पार्ट को ही रख के।
उसके बाद फिफ्थ मिस्टेक एक बहुत बड़ा जो लोग करते हैं वो एक या दो साल में पैसे विड्रॉ कर लेते हैं। कम से कम आइडियली रिकमेंड किया जाता है फाइव ईयर्स, नहीं तो seven years is the best recommendation कि सात साल तक तो आप MUTUAL FUND में पैसे डालो। उसके बाद आप सिग्निफिकेंट ग्रोथ देख सकते हो। जितना ज़्यादा डालोगे बहुत अच्छी बात है, लेकिन ऑफकोर्स पैसा डाल रहे हो तो खर्च करने के लिए, कभी यूज़ करने के लिए, लेकिन ऐसा तो है नहीं कि लाइफ तक उसको डाल के रखा और चले गए यहाँ से, पैसा वहीं पड़ा हुआ है, ग्रो कर रहा है, आप ग्रो करके निकल लिए और पैसा ग्रो करता रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन हाँ, सात से ऊपर जितना ज़्यादा कर पाओ बहुत अच्छी बात है, लेकिन जितना लंबा टाइम रहोगे उतना जो मार्केट की वॉलेटिलिटी है, मार्केट वॉलेटिलिटी से कोई असर नहीं पड़ेगा, उतार चढ़ाव कोई फ़र्क नहीं डाल रहा है आपको, आपका पैसा ग्रो कर रहा है। अदरवाइज़ एक साल, दो साल, तीन साल के अंदर में कई कई बार MUTUAL FUND कुछ कुछ टाइम पे तो वो बहुत निगेटिव ग्रोथ भी दिए हैं, बहुत नहीं लेकिन निगेटिव ग्रोथ भी दिए हैं या बहुत कम ग्रोथ दिए हैं, जिससे आपको नुकसान हो सकता है। सो ये पांचों प्लान, पहले तीन तो बहुत इंपॉर्टेंट है, दो एड ऑन है, इन दोनों को अगर पांचों को आप ख्याल रखेंगे तो आपका पैसा मुझे लगता है ग्रो करता ही रहेगा। So thank you very much for watching this video. Bye bye, take care.